एवरीवन, राधे कृष्णा आप सभी को राधे राधे। चैत नवरात्रि की आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएँ दोस्तों। नवरात्रि के दिनों में माता रानी को पान के पत्ते का भोग क्यों लगाना चाहिए, जानते हैं इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैं आपको पान का पत्ता दिखा रही हूँ, वो पान का पत्ता हमें साबुत लेना है, अखंडित नहीं होना चाहिए, यानी कि कटा फटा या टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हमें ये पान का पत्ता एकदम साबुत लेना है और ये पान का पत्ता माता रानी का बहुत ही प्रिय भोग होता है, इसलिए नवरात्रों में इसकी भेंट ज़रूर देनी चाहिए। तो इस पान के पत्ते से जुड़ी कुछ बातें मैं आप लोगों के साथ यहाँ शेयर कर रही हूँ। हम ये पान का पत्ता जब भी, भी किसी देवी देवता को चढ़ाने के लिए लेते हैं तो ये एकदम साबुत होना चाहिए। इसके पीछे की जो डंठल होती है, जो डंडी लगी हुई है ये वाली, ये साबुत होनी चाहिए, इसमें लगी होनी चाहिए, टूटी हुई ना हो, तभी ये देवी देवता को हम अर्पण करते हैं। तो यहाँ पे ये कटा फटा और अखंडित बिल्कुल भी ना हो, तो इस तरीके का हम पान का पत्ता लेंगे। और दिखाती हूँ यहाँ पे हमें भेंट में क्या रखना है। तो सबसे पहले यहाँ सुपारी दिखा रही हूँ, साबुत सुपारी लेंगे हम। यहाँ पे मैंने इलायची रखी है, दो लौंग के जोड़े रखे हैं, साथ में हल्दी, रोली, अक्षत और यहाँ पे शहद लिया है। तो ये भेंट में हम ज़रूर अर्पण करते हैं। साथ में पताशे हैं, यहाँ है पंचमेवा। तो ये माता रानी का भोग भी होता है और भेंट होती है, तो ये नवरात्रों में ज़रूर दिया जाता है। साथ में हम रखते हैं इसके ऊपर दक्षिणा। इस उपाय को करने से नवरात्रि में माता रानी का आशीर्वाद हमें शीघ्र प्राप्त होता है। साथ में इस उपाय को हम हर रोज़ भी कर सकते हैं, नहीं तो आप पहले नवरात्रि के दिन जब आप कन्या पूजते हैं उस दिन भी आप ये कर सकते हैं, यानी कि पहले नवरात्रि के दिन या अष्टमी या नवमी के दिन भी इस उपाय को कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इस पान के पत्ते को शुद्ध कर लेंगे। गंगा जल से मैंने इसको धो लिया। वैसे तो मैं जब लेके आई थी मैंने इसको धो लिया था, लेकिन यहाँ पे गंगा जल से मैंने फिर शुद्ध करा है इसको। और रोली ली है हमने, रोली में डालेंगे थोड़ी सी कुछ गंगा जल की बूंदें, तो इसका हम टीका बनाएंगे। यहाँ पे गंगा जल मिला के मैंने इस रोली को तैयार कर लिया है और अब हम बनाएंगे इस पे पान के पत्ते पे सबसे पहले स्वास्तिक। तो हमेशा पान के पत्ते पे स्वास्तिक बना के माता रानी को भेंट दिया जाता है। तो ये सब चीज़ें जो मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे मुझे मेरे गुरुजी ने बताई और यहाँ पे आप लोग के साथ मैं ये सब चीज़ें शेयर करती हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं आप लोग के साथ अपनी पूजा पाठ के वीडियो लेके आती रहती हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए स्वास्तिक बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक लंबी डंडी खींची है और साइड में यहाँ से दोनों साइडों से डंडी ली है। इसको मैंने क्रॉस नहीं किया है, तो कभी भी स्वास्तिक को क्रॉस नहीं किया जाता है, इसलिए यहाँ पे हम इस तरीके से स्वास्तिक बनाते हैं। तो यहाँ पे स्वास्तिक बनाने की बहुत विधि विधान होते हैं, इनके भी बहुत नाम होते हैं। आने वाले वीडियो में मैं आप लोग के साथ स्वास्तिक के बारे में भी जल्दी शेयर करूँगी कि स्वास्तिक के जो नाम है, चिन्ह है, वो कौन-कौन से हैं। तो पहले यहाँ पे हम आज पान के पत्ते के भोग की भेंट देख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने स्वास्तिक बना लिया है, साथ में हमने स्वास्तिक के बीच में बिंदी लगा के इनको भर लिया है। साथ में हम शुभ लाभ भी साथ में बना देंगे, यानी कि दो डंडियों को साथ में लगा देंगे। तो यहाँ पे हमारे शुभ लाभ भी बन गए, गणेश जी भी बन गए हैं और यहाँ पे हल्दी से भी हम इस पर टीका कर लेंगे।
और ये हमारा सुंदर सा स्वास्तिक बन के तैयार है, जिस पे अब मैं पीली हल्दी से टीका करूँगी। तो ये गणेश जी को हम अर्पण करते हैं, गणेश जी का ध्यान करते हुए हम यहाँ पे टीका कर रहे हैं। तो पीली हल्दी का हमने यहाँ पे टीका कर लिया अब। और अब सबसे पहले रखेंगे इस पान के पत्ते के ऊपर ये शहद। तो ये शहद मेरा पूजा मंदिर में हमेशा रहता है, तो नवरात्रों में मैंने नया शहद नहीं लिया क्योंकि मेरे पास ये पहले से रखा हुआ है। इस शहद के कुछ बूंदे हम डालेंगे इस पान के पत्ते के ऊपर। यहाँ पे जितने भी वस्तुएं मैं पान के पत्ते पे रख रही हूँ ना, ये सब माता रानी की बहुत ही प्रिय होती है और इसका भेंट देने से माता रानी का आशीर्वाद हमें शीघ्र प्राप्त होता है। माता रानी की कृपा हम पे बनी रहती है और ये बहुत ही प्रसन्न होती है, इसलिए ये पान का पत्ते का भोग ज़रूर देना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ शहद की बूंदें डाल ली है, तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा शहद डाला है। अब इसके बाद हम डालेंगे ये दो साबुत सुपारी। तो ये साबुत दो जोड़े के साथ रखनी है हमने। यहाँ पे अब लेंगे हम ये साबुत सुपारी। तो साबुत सुपारी लेंगे दो जोड़े के साथ। तो हमेशा दो जोड़े के साथ ही रखना चाहिए। जो भी विवाहित स्त्री है उन्हें जोड़े के साथ ही रखना चाहिए, चाहे कंवारी लड़कियाँ भी हों उन्हें भी जोड़े के साथ ही हमेशा कोई चीज़ माता रानी को जो भेंट देनी चाहिए वो जोड़े के साथ रखनी चाहिए। अब हम रखेंगे इसमें दो इलायची, हरी इलायची। हमने दो सुपारी रखी, दो हरी इलायची रखेंगे और अब इसके ऊपर रखेंगे हम दो लौंग के जोड़े। तो माता रानी का बहुत ही प्रिय है भोग में लौंग के जोड़े पताशे के साथ। तो यहाँ पे मैं आने वाले वीडियो में आप लोगों के साथ जल्दी शेयर करूँगी कि लौंग की भेंट हम कैसे चढ़ाते हैं माता रानी को नवरात्रि के दिनों में। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने लौंग के जोड़े भी रख दिए। अब हम इस पे रखेंगे अक्षत। तो थोड़े से हम अक्षत रखेंगे जो मैंने पीली हल्दी से रंगे हुए हैं। तो कुछ अक्षत के दाने रखेंगे हम इस पान के ऊपर, पान के पत्ते के ऊपर। और ये सब चीज़ें हमने अर्पण कर दिया। अब यहाँ पे हम पताशे रखेंगे। तो माता रानी की बहुत ही प्रिय है पताशे भी। तो नवरात्रों में पताशों का भोग ज़रूर लगाया जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये चीनी के पताशे होते हैं, इनका भोग ज़रूर लगाया जाता है नवरात्रों में। तो यहाँ पे हमने पान के पत्ते के ऊपर भी पताशे रखे। साथ में रखेंगे हम यहाँ पे पंचमेवा। तो पंचमेवा पांच जो मेवे होते हैं उनको रखेंगे तो यहाँ पे पंचमेवा हो जाएगा। साथ में अब ये सारी चीज़ें हम माता रानी को भेंट करते हैं और ये किस मंत्र के द्वारा करते हैं वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले इसके ऊपर रख लेते हैं हम दक्षिणा। तो बिना दक्षिणा के हम ये भेंट नहीं दे सकते। तो यहाँ पे माता रानी को ये दक्षिणा के साथ हम ये भेंट स्वरूप देंगे। अब ये सारी चीज़ें हम माता रानी को भेंट स्वरूप देंगे। तो नवरात्रों में ये आप पहले नवरात्रि वाले दिन भी कर सकते हैं, नहीं तो आप लास्ट नवरात्रि वाले दिन भी कर सकते हैं। मैं तो इसे हर नवरात्रि वाले दिन यानी कि हर रोज़ करती हूँ। यहाँ पे कुछ गंगा जल की बूंदें भी डाली है हमने, तो शुद्ध हमारा वैसे पवित्र हो चुका है ये। और अब हम ये माता रानी को भेंट स्वरूप देंगे दोनों हाथ जोड़ के। तो जब हम ये भेंट स्वरूप देते हैं तो हमें माता रानी का मंत्र का उच्चारण किया करना होता है।
मंत्र का उच्चारण देखिए, ये चैत नवरात्रि, तो चैत नवरात्रों में ज़्यादातर कुल देवी की पूजा की जाती है। तो आपके कुल देवी का कोई मंत्र है या आपको कोई मिला हुआ है मंत्र तो आप उसका जाप कर सकते हैं, नहीं तो आप दुर्गे नमा का भी जाप कर सकते हैं, नहीं तो आप विंध्याचल माता का भी जाप कर सकते हैं। यहाँ पे ये नवरात्रों में जाप एक माला ज़रूर करिएगा, क्योंकि जब ये आप भेंट स्वरूप माता रानी को अर्पण करेंगे ना, उसके बाद एक माला कमल गट्टे की या फिर आप रुद्राक्ष की माला से माला का जाप करिएगा। तो यहाँ पे हमने माता रानी को ये भेंट स्वरूप दे दी है। नवरात्रों के दिनों में कुल देवी माता का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए ये माता रानी को भेंट स्वरूप जरूर दिया जाता है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ इन वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी दोस्तों सपोर्ट करते रहिएगा। आप सभी के साथ मैं ऐसी पूजा पाठ की वीडियो लेके आती रहती हूँ। तो मैं मिलती हूँ आपसे जल्दी एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, राधे कृष्णा, जय माता की दोस्तों।